हलो दोस्तों नमस्ते स्वागत है आप सबका हमारी यूट्यूब चेलन नेहा ब्योटी क्लिनिक में तो आज का जो हेर कट है इसके बारे में मैं नहीं बताऊंगे क्योंकि आपको खुद बताना है कि मैं कौन सा कट कर रही हूँ तो आप देख सकते इनका बाल कैसा है लंबा है काफी लंबा है और बहुत घना भी है और सुरत तो है ही तो इसके बाल के हिसाब से मैं इसमें कटिंग डाल रही हूँ और आपको बताना है कि हम कौन सा कट किये हैं तो चलिए स्टार्ट करते हूँ तो सबसे पहले मैं कटिंग सीट लगा लेती हूँ और अब हम पीछे से पहले से मैंने कंगी कर लिया था अब पीछे से हम नीचे से कट करेंगे थोड़ा सा गाइडलाइन बनाने के लिए थोड़ा सा नीचे से अपने अंगली में लेके एकदम बरावस से हम नीचे से बाल कटिंग कर लेंगे नीचे से कटिंग करने के बाद हम सामने से बीचो बीच मांग बनाएंगे बीचो बीच मांग बनाने के बाद दोनों बाल जब हमारा डिवाइट हो जाए तो आगे से हम थोड़ा सा तिर्छा मांग करते हुए इस तरह से लाइन बनाते हुए दोनों साइट से बिल्कुल बरावर बरावर करके बाल निकालेंगे और उसके बाद अंगली मिलेंगे और अंगली में लेने के बाद आप देख सकते हैं कि मैंने कितना लंबा रखा है और उसके हिसाब से हम बीच से बरावर कर देंगे क्योंकि हमें एकदम लंबा बाल पीछे से कटिंग करना है तो आगे से भी हमें लंबा ही रखना होगा तो हम उसके हिसाब से आगे से लंबा कटिंग कर लेंगे उसके बाद हम बालों को दो भागों में डिवाइट कर लेंगे दोनो साइट का बाल बिल्कुल बरावर बरावर डिवाइट करेंगे इस तरह से टेलकॉम के हेल्प से और एक साइट का बाल को हम इस तरह से सेक्शन क्लिप से समेट लेंगे उसके बाद दूसरे साइट का बाल को अच्छे से कंगी करेंगे और उसके बाद बालों में हमने स्प्रे किया है और अब हम आगे से बाल निकाल रहे हैं इस तरह से आप देख सकते हैं कि मैंने थोड़ा सा तिर्चा करके बाल निकाला है और बाल जब तिर्षा करके निकालेंगे तो अच्छे से कंगी करके आगे के तरफ लेके आएंगे और आगे के तरफ लेके आएंगे तो अंगली भी इस तरह से देखिये कि मैंने किस तरह से तिर्षा किया है इस तरह से तिर्षा करके हम जो गाइडलाइन हमने बनाया था वह से कटिंग कर लेंगे अभी हम बिल्कुल तिर्चा तिर्चा कटिंग कर रहे हैं सीधा नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमें बाल पीछे से लंबा रखना है तो जब हम छोटा पीछे रखते हैं तो आगे का बाल हम सीधा रखते हैं लेकिन अभी बाल हमें लंबा रखना है तो इसलि से कंगी करके हम बाल उनका फेस को सीधा करेंगे और बाल को थोड़ा सा अपोजिट में ले के जाएंगे और फिर थोड़ा थोड़ा करके हम नीचे के तरब से तिर्षा कटिंग करते हुए जाएंगे ताकि पीछे का जो बाल है वो थोड़ा थोड़ा करके पीछे से लंबा ह निकाले हैं टेलकम के हेल्प से और सारा बाल कान के उपर से उठा के आगे लेके आ गए हैं सर को इनका तिर्षा कर देंगे और इस तरह से थोड़ा-थोड़ा करके हमको बाल तिर्षा-तिर्षा कटिंग कर लेना है अब हमने सारा बाल ले लिया है पूरा का पूरा बाल लिया है और गाइडलाइन बना के अब जो एक्स्ट्रा आ रहा है उसको हम इस तरह से तिर्षा करके कटिंग कर लेंगे अब ये cutting एक side का cutting हमारा हो गया है अब एक side का जब cutting हो गया है तो इधर हम section clip के help से फिर से बाल को मोड़ लेंगे और दूसरे तरब का बाल को हम निकाल लेंगे अब दूसरे तरब का बाल को भी हम same तरीके से cutting करेंगे तिर्षा cutting करना है इस तरह से आप देख सकते हैं किस हिसाब से मैं तिर्षा कर रही हूँ आगे का बाल छोटा और पीछे का बाल थोड़ा थोड़ा लंबा होते जा रहा है अब थोड़ा थोड़ा बाल करके हमको निकालना है ज Lumba हो जाए और गाइडलाईन के हिसाब ले घंडली में लेते जाएं और थोड़ा तीर्षा करके हम कट करते जाएंगे बालों में कोई ये नहीं है कि हमको कितने भागों में डिवाइट करना है और कटिंग करना है बालों के हिसाब से जितना आप घना बाल है या फिर हाथ में जितना बैलेंस आ रहा है उस हिसाब से हमें कटिंग करना होता है उस हिसाब से हमको बाल को सेक्षन बना के कटिंग करना होता है तो आप थोड़ा-थोड़ा करके बाल लेते जाए और थोड़ा-थोड़ा करके बाल लेने के बाल उसको तिर्शा-तिर्शा करक कटिंग करते जाएं तो अब देख सकते हैं मैंने सारा बाल ले लिया है और सारा बाल लेने के बाद कान के उपर से हम बाल को निकाल के सारा बाल को निकाल के आगे के तरफ आ जाएंगे इस तरह से और फिर से हमें उसी तरह से तीर्चा करके कटिंग कर लेना है अब हमने cutting कर लिया है तो अब सारा बाल को एक बार हाथों में अच्छे से लेके उपर के तरफ उठाके लेकी जाएंगे और जहां से थोड़ा सा बाल कहीं निकला होगा तो उसको थोड़ा सा finish कर लेगी इस तरह से हमने finish कर लिया है अब कटिंग हमारा हो गया है अब हम क्या करेंगे अब बालों को हम इनका मांग को सीधा करेंगे जहां से ये करती है उस तरह से हम सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद हमको आगे से थोड़ा सा और कट करना है क्योंकि हमें पीछे बाल लंबा रखना था तो पहले जो हमने गाइड लाइन बनाया तो उसको हम लंबा करके कटिंग किये थे तो आगे का बाल इस तरह से हम निकालेंगे और थोड़ा सा मिलाके हलका सा छोटा कर लेंगे और वो भी हमको तिर्चा करके ही cutting करना है और फिर से हम दूसरे तरफ से भी थोड़ा सा निकाले हैं एक्दम पतला बाल और इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा करके तिर्चा करके cutting कर लेंगे तो अब तो बाल cutting लगभग complete हो गया है तो अब हमको पीछे का बाल को मिलाना है तो पीछे के बाल को हम सारा का सारा बाल को पीछे लेके आ गया है और पीछे लाने के बाद हमको अच्छे से बाल को कंगी करके अब जो थोड़ा थोड़ा हमारा cutting है उसको हम मिला लेंगे देखिए इस तरह से कैसे भी सेप में बाल आ गया है, जब आगे खीच के हम कोई भी कटिंग डालते हैं, तो पीछे से भी सेप आ जाता है, वैसे बताना है कि मैंने कौन सा कट किया है, क्योंकि ये कट मैंने बहुत बार अपने चेनल पे डाला है, और आप लोग बार बार कॉ देखना है, तो हम जानना चाते हैं कि आपने कितना सीखा है, जो कॉमेंट जिनका कॉमेंट सबसे पहले आएगा, और जो सही जवाब देंगे, उनका मैं अपने चेनल पे नाम लूँगी, और देखिए मेरा कटिंग कम्पलीट हो गया है, इस तरह से इनका बाल है, बहुत था, तो आप देख सकते हैं, इनका बाल कैसा लग रहा है, बहुत ही खुबसूरत और प्यारा लग रहा था, बाल वैसे वीडियो बहुत अच्छा नहीं बन पाया, लेकिन बाल इनका बहुत खुबसूरत लग रहा था, तो अगर आपको मेरा ये कटिंग अच्छा लगा, तो मेरे चैनल पे जाईए, बहुत सारा कट है, बहुत सारा इजी इजी तरीके से कट बताया गया है, आप देखिए, और अगर आपको मेरे चैनल पे कटिंग अच्छा लगेगा, तो ही आप हमें सस्क्राइब कीजिएगा, और अगर सस्क्राइब कीजिएगा, तो लाइक तो जरूर ही किजिएगा लाइक और कॉमेंट करके पूछिएगा कि आगे आपको क्या सीखना है तो देख सकते हैं इनका बाल कैसा लग रहा है आपको अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक किजिएगा और मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक यू बाइ बाइ